देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम।
हरनावदा शाहजी में चंद्रयान-3 की सफल लैंडिंग पर मनाया जश्न। हरनावदा शाहजी क्षेत्र के युवाओं ने यश पंचोली के नेतृत्व में चंद्रयान-3 की सफल लैंडिंग पर आतिशबाजी एवं मुंह मीठा कर मनाया जश्न। इस मौके पर अरविंद वर्मा, श्रीपाल नागर, पंकज कुमार, हरिओम मेहरा, बेहरूलाल कुशवाहा सहित अन्य युवाओं ने मनाया जश्न।
भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
चंद्रयान-3 के चारों ओर सुनहरी परत क्यों लगी है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के लिए 23 अगस्त का दिन ऐतिहासिक हो सकता है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो चंद्रयान-3 से अलग हुआ लैंडर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव की सतह पर उतरेगा। इस ऐतिहासिक कामयाबी की उम्मीद लिए आम लोगों की दिलचस्पी भी चंद्रयान-3 और उससे संबंधित खबरों में बढ़ती जा रही है। अंतरिक्ष और विज्ञान के तमाम पहलुओं के बीच लोगों के बीच चंद्रयान-3 के चारों ओर लिपटा सुनहरा आवरण भी है। ये आवरण क्यों है, लोग ये सवाल भी पूछ रहे हैं। चंद्रयान-3 के चारों ओर आपको सुनहरी परत दिख रही है। ऐसी परत किसी भी अंतरिक्ष यान या मानव निर्मित उपग्रह या उनके उपकरणों के चारों ओर क्यों लगाई जाती है? इस सवाल का जवाब हमने मुंबई स्थित नेहरू तारामंडल के निदेशक अरविंद परांजपे से जानने की कोशिश की। परांजपे कहते हैं, यान के चारों ओर दिखाई देने वाला गोल्डन फॉइल पेपर जैसा आवरण न तो सोना है और न ही कागज का बना है। इसे मल्टीलेयर इंसुलेशन या एमएलआई कहा जाता है। दरअसल बहुत ही हल्के वजन की फिल्म की कई परतें एक के ऊपर एक लगाई जाती हैं। परांजपे के मुताबिक इसमें बाहर की तरफ सुनहरी और अंदर की तरफ सफ़ेद या सिल्वर रंग की फिल्में हैं। वे पॉलिएस्टर से बनी फिल्में हैं। इन फिल्मों पर एल्यूमिनियम की बहुत पतली परत की लेप भी लगाई जाती। पॉलिएस्टर की एक फिल्म और उस पर एल्यूमिनियम की एक परत से एक शीट बनती है। अंतरिक्ष यान की यात्रा। हालांकि परांजपे ये बताते हैं कि यह शीट पूरे यान में नहीं लगाया जाता है। उन्होंने बताया, ये शीट पूरे अंतरिक्ष यान में नहीं लगाया जाता है, बल्कि केवल अंतरिक्ष यान के महत्वपूर्ण क्षेत्रों में लगाया जाता है, ऐसे क्षेत्र अब जो विकिरण से क्षतिग्रस्त हो सकते हैं। इन शीटों का कितना और कैसे उपयोग किया जाए, यह उपग्रह या अंतरिक्ष यान के मिशन के मुताबिक निर्धारित होता है। अब इसके बाद ये सवाल भी उठता है कि किसी यान के लिए सुनहरी दिखने वाली एमएलआई शीटों का वास्तव में क्या उपयोग है।
अरविंद परांजपे कहते हैं, इन शीट्स का मुख्य काम सूर्य की रोशनी को परिवर्तित करना है। एक तरह से ये शीट्स यान को गर्मी से बचाती हैं। पृथ्वी से अंतरिक्ष तक अंतरिक्ष यान की यात्रा के दौरान तापमान बहुत तेजी से बदलता है। तापमान में ये परिवर्तन अंतरिक्ष यान के नाजुक उपकरणों पर बड़ा प्रभाव डाल सकते हैं। गर्मी में अचानक वृद्धि से उपकरण बंद हो सकते हैं। तापमान में परिवर्तन वास्तव में कितनी बड़ी समस्या है। अंतरिक्ष यान या उपग्रहों के आसपास के इस आवरण के बारे में विस्तृत जानकारी अमेरिकी अंतरिक्ष शोध संगठन नासा की वेबसाइट पर दी गई है। नासा की वेबसाइट पर मौजूद जानकारी के मुताबिक उपग्रह या अंतरिक्ष यान के स्थान पर सीधी धूप की मात्रा के आधार पर एमएलआई शीट तैयार की जाती है। इसका मतलब है कि अलग अलग उपग्रहों के लिए इसकी मात्रा अलग अलग होती है। कई उपग्रह तो पृथ्वी की कक्षा में स्थापित हो जाते हैं, वहीं एक चंद्रयान जैसे उपग्रह को कुछ लाख किलोमीटर की यात्रा करनी होती है। इस अवधि के दौरान तापमान में शून्य से 200 डिग्री फ़ारेनहाइट से 300 डिग्री फ़ारेनहाइट का भारी अंतर होता है। पृथ्वी के निकट की कक्षा अत्यधिक ठंडी हो सकती है। उस समय ये शीट्स यान के उपकरणों से उत्पन्न गर्मी को बाहर नहीं निकलने देती। अंतरिक्ष की धूल से भी सुरक्षा। इसके अलावा ये शीट सीधे सूर्य के प्रकाश से सौर विकिरण और पराबैंगनी किरणों को अंतरिक्ष में परावर्तित करती है, यानी उन्हें वापस अंतरिक्ष की ओर मोड़ देती है। इससे यान को कोई खतरा नहीं रहता है। नासा की वेबसाइट के मुताबिक एमएलआई शीट अंतरिक्ष यान को न केवल सौर विकिरण और गर्मी ही नहीं, बल्कि अंतरिक्ष की धूल से भी बचाती हैं। इन धूलों से अंतरिक्ष यान के उपकरणों के सेंसर क्षतिग्रस्त हो सकते हैं। यह उपकरणों द्वारा रिकॉर्ड किए जा रहे निगरानी और रिकॉर्डिंग की प्रक्रिया को भी रोक सकता है। ये शीट्स यहाँ भी उपयोगी भूमिका निभाती हैं। इसलिए अंतरिक्षयानों, उपग्रहों और अंतरिक्ष स्टेशनों के बाहरी आवरण सुनहरे दिखाई देते हैं। चंद्रयान-3, मैं अपनी मंजिल पर पहुंच गया और आप भी। चांद पर उतरते ही चंद्रयान ने इसरो को भेजा संदेश। ISRO on Chandrayaan 3 landing. भारत का चंद्रयान-3 बुधवार 23 अगस्त को इतिहास रचते हुए चांद के साउथ पोल साउथ पोल पर लैंड कर गया। चंद्रयान-3 की सफल सॉफ्ट लैंडिंग सॉफ्ट लैंडिंग पर इसरो इसरो ने ट्वीट कर बधाई दी है। चांद के साउथ पोल पर अभी तक कोई नहीं पहुंचा था। भारत ऐसा करने वाला पहला देश बन गया है। इसरो ने ट्वीट किया, चंद्रयान माइनस तीन मिशन का संदेश, मैं अपनी मंजिल पर पहुंच गया हूं और आप भी। चंद्रयान-3 सफल रहा। चंद्रमा पर सफल लैंडिंग के लिए पूरे देश को बधाई। चंद्रयान-3 के लैंडर मॉड्यूल विक्रम के चंद्रमा पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग के बाद इसरो प्रमुख एस.
सोमनाथ ने कहा, भारत चंद्रमा पर है। पीएम मोदी ने बताया ऐतिहासिक क्षण। विक्रम लैंडर की लैंडिंग के लाइव टेलीकास्ट में पीएम मोदी भी दक्षिण अफ्रीका से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसरो के केंद्र से जुड़े हुए थे। पीएम मोदी ने पूरे देश को बधाई देते हुए कहा कि जब हम ऐसे ऐतिहासिक क्षण देखते हैं तो हमें बहुत गर्व होता है। ये नए भारत का सूर्योदय है। हमने धरती पर संकल्प किया और चांद पर उसे साकार किया। भारत अब चंद्रमा पर है। अब चंदा मामा बहुत दूर के नहीं। पीएम मोदी ने आगे कहा कि इससे पहले कोई भी देश चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव तक नहीं पहुंचा है। हमारे वैज्ञानिकों की मेहनत से हम वहां तक पहुंचे हैं। भारत का सफल चंद्रमा मिशन अकेले भारत का नहीं है, ये सफलता पूरी मानवता की है। तभी कहा जाता था चंदा मामा बहुत दूर के हैं, अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहा करेंगे चंदा मामा बस एक टूर के हैं।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।